नमस्ते दोस्तों मैं हूँ वैबो और आज हम बात करेंगे जॉन वीक मूवी के बाले में जो एक बहुत ही जबनी के बाद अपना काम छोड़ दिया था लेकिन जब उसकी वाइफ आखरी दिशानी एक प्यारा पपी छोड़ जाती है उसे भी चीन लिया जाता है तो वो फिर से बदला नीनी के लिए निकल पड़ता है तो चलिए शुरू करते हैं जॉन वी के सिंपल वड में एक्स्प्रेंड करने के लिए मूवी शुरू होती है जॉन मीक की वाइफ हेलन के रेज के साथ जो एक बीमारी से पिडित थी हेलन ने जॉन को एक बिगल जाती का पॉपी जबे जाता जॉन उसका डेजी नाम रखता है ताकि उसके साथ अपना दुख भुला सके और बाद में ऐसा ही होता है जॉन अपने डेजी के साथ ही उठता है बैठता है सोता है उसी के साथ ही सारा काम चलता रहता है लेकिन एक रात क्या होता है जॉन अपनी 1969 मस्टाइंग कार के साथ पे गर पर आते हैं और उसकी कार चोरा लेज जाते हैं और हच तब हो जाती है जब उन्होंने डेजी को मार दिया और उसके सामने गसट्ते हुए लेके आये बुरी तरिके से जॉण हुद को फोड़ने के बाद ये सारा माजरा स्टार्ड हो जाता है जब जॉन को पता चलता है कि रात वाले गुंडे विगो का बेटा लोसेफ था जिसके साथ जॉन ने पहले काम किया था तो जॉन फिर अपना पूराना काम शुरू कर देता है और बदला लिने के लिए निकलता है विगो को भी पता चल जाता है कि लोसेफ ने उसे मारा है तो लोसर को एक बहुत जोरदार गुशा मारता है और उसी के साथ जॉन को रोपने के लिए सारे resources लगाता है वो अपनी best associate मारकस को hire करता है और जॉन को मारने के लिए बेजता है बट मारकस पुराना दोस्त रहता है जॉन का तो वो उसे मारता नहीं लेकिन मारकस ने secretly जॉन के मदद करनी शुरू कर दी थी जॉन को बचाने के लिए वीगो को plans फेल कर दिये थे मूवी में बहुत सारे action scenes होते है तो जॉन ने वीगो के सारी आदमें को एक-एक करके मारा था लास्ट में वीगो का बेटा लोसब के पास जॉन पहुँच आता है और उसे भी मार दलता है अंत में जब वीगो ने मारकस को पकड़ लेया और उसे भी torture करके मारा तो जॉन ने भी वीगो से आकरी बार लड़ाई की और उसे भी मार डाला तो दोस्तो मूवी यहाँ पर ही खतम हो जाती है जॉन एक इंजर डॉक को लेकर वेट से निकलता है और उसे अपना नया दोस्त बनाता है तो दोस्तो यह थी जॉन वीग मूवी की simple word में explanation मैं उमिद करता हूँ कि आपको यह explanation पसंद आया हो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करे और इस चैनल को subscribe करे और comment section में मुझे बताईए आपको यह movie कैसी लगी और आपको कौन सा scene सबसे ज़्यादा पसंद आया तब तक मैं आप आप से आल वीडर लेता हूँ, have a nice day!